Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So West Bengal State Eligibility Test 2023 examination से रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट ऑफिशियल पब्लिक नोटिस जारी किया गया है, जिसमें फॉर्म भरने से पहले कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने हैं, उसकी लिस्ट आपके लिए शेयर की गई है। इस वीडियो में हर एक चीज़ को हम डिटेल में देखेंगे, ऑफिशियल नोटिस को हम डिटेल में पढ़ेंगे। आप सभी स्टूडेंट्स को ये तो पता ही है कि दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन ज़रूर होने वाला है एंड उसी के लिए ये फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस चल रहा है। सो फॉर्म भरने से पहले ज़रूर आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखने होंगे, नहीं तो आपका फॉर्म भी रिजेक्ट होने के चांसेस हो सकते हैं। मतलब आप फिर अपना पेपर नहीं दे पाओगे अगर फॉर्म अच्छे से नहीं भरोगे। इसी के साथ आगे बढ़ने से पहले आपको बता देती हूँ कि लगभग पाँच से छः महीने के अंदर इस एग्जाम को क्वालिफाई करना बिल्कुल पॉसिबल है। बस इसमें आपको करना है स्मार्ट प्रिपरेशन एंड आपके स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए पेपर वन का कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं, जो कि एग्जामिनेशन के लेवल के अकॉर्डिंग बनाया गया है। पिछला एग्जाम जो हुआ उसमें भी बहुत से स्टूडेंट्स ने इसी कोर्स की मदद से एग्जाम को क्वालिफाई किया है। आप सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि वेस्ट बंगाल सेट में हमारे दो पेपर होते हैं, जिसमें पेपर वन में आपसे 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी कि 100 मार्क्स का ये पूरा पेपर होता है, जिसमें अगर आप आसानी से 75 प्लस स्कोर करना चाहते हो तो ज़रूर इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन कीजिए। इसमें हम आपको full syllabus video lectures provide करवाते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, ईजी ट्रिक्स के साथ यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाए जाएंगे। एंड साथ ही कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के बाद आपको unit wise, topic wise mock test भी हम प्रोवाइड करवाते हैं, ताकि आपकी रिवीजन भी साथ साथ में होती रहे। साथ ही फुल सिलेबस नोट्स पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलेंगे। इस पीडीएफ को आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट में से एज इट इज क्वेश्चंस आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में देखने को मिलेंगे एंड यहाँ से आप लोग बहुत ही आसानी से अच्छा स्कोर कर सकते हो। साथ ही two thousand plus MCQ question bank में आपको मिलेंगे previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी, ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, दो हज़ार रुपये। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी। ओके, एंड इस फीस को देने से पहले फ्री सेशंस देखना चाहते हो तो ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है, उसके ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो मल्टीपल फोल्डर्स हैं, यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, जहाँ पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test, notes सब चीजें मिल जाती हैं एग्जाम ओरिएंटेड वे में। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके जल्दी से इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए एंड अपने ड्रीम की ओर आप आगे बढ़ सकते हो। सो, सबसे पहले आप लोगों को ये पता होगा कि एक अगस्त को फॉर्म रिलीज हो चुके थे एंड इकतीस अगस्त रात को बारह बजे तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। तो अभी काफी समय है, लेकिन फिर भी मैं यही सजेस्ट करूंगी कि जल्दी से जल्दी आप फॉर्म अपना फिल कर लीजिएगा।
अब बात करते हैं इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की। देखो, सबसे पहले तो ये चीज़ें हैं कि जो भी आप लोगों का फॉर्म रहेगा वो आप लोगों को ऑनलाइन ही भरना है। किसी भी तरीके का ऑफलाइन फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा वेस्ट बंगाल कमेटी के द्वारा, सेट की कमेटी के द्वारा, ठीक है। सो यहाँ पर वेबसाइट का नाम दिया गया है W W W dot W B C S C online dot in, ठीक है। सो इस वेबसाइट पर जाइए, फॉर्म अपना फिल कीजिए। एंड यहाँ पर देखो, कोई भी अगर फॉर्म वैसे पेपर के फॉर्मेट में भरकर भेजता है तो उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, उसको रिसीव नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर लिखा है कुछ ज़रूरी चीज़ों के बारे में। सबसे पहले तो आप लोगों को अपनी एक फ्रेश पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेकर आनी है, ठीक है। फोटोग्राफ आप चाहो तो मोबाइल में भी क्लिक कर सकते हो या फिर कहीं पर भी क्लिक करवा सकते हो। अब इस फोटो में ध्यान क्या रखना है, पहली चीज़ तो ये ध्यान रखनी है कि जो फोटो का बैकग्राउंड है वो आपका वाइट होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्लियर वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। आपके जो कान हैं, आपके जो ईयर्स हैं वो क्लियरली विजिबल होने चाहिए। लड़कों ने अगर कैप लगाई है, हैट लगाई है तो वो चीज़ें एक्सेप्ट नहीं होगी। गर्ल्स ने अगर बाल खुले रखे हैं और कान उनके नहीं दिख रहे तो वो चीज़ें भी एक्सेप्ट नहीं होती हैं। तो इसलिए अपने फ़ोटो ऐसे लीजिएगा कि बैकग्राउंड वाइट हो और आपके कान क्लियरली विजिबल हो। अगर आप रेगुलर बेसिस पे चश्मा लगाते हो तो आप फोटो में भी चश्मा लगा सकते हो, अदरवाइज उसको भी अवॉइड कर दीजिएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपकी फ़ोटो जेपीजी के फॉर्मेट में होनी चाहिए। मोबाइल फ़ोन में जो फ़ोटो लेते हैं वो जेपीजी ही रहती है, या फिर अगर आप लोग किसी साइबर या कहीं पर जाकर लोक मित्र केंद्र या इसी जगह पर जाकर फ़ोटो खिंचवाते हो तो उनको भी ये कह दीजिएगा कि जेपीजी के फॉर्मेट में फ़ोटो चाहिए और फ़ोटो का साइज़ चार केबी से चालीस केबी के बीच में होना चाहिए, ठीक है। इसकी हाइट और ये सब लिखी है, तो ये जिनसे भी फ़ोटो क्लिक करवाओ उनको ये चीज़ें आपने ज़रूर बता देनी है, ठीक है। एक काम और करना है, जो फ़ोटो क्लिक करवाओगे उसकी कॉपी भी निकलवा कर अपने पास रख लेना, क्योंकि जो फोटो आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के दौरान अपलोड करते हो वही फोटो आपको एग्जाम के दौरान भी ले जानी होती है, ठीक है। सिग्नेचर भी आपका साइज होना चाहिए। सिग्नेचर एक वाइट पेपर पे इस तरीके से अपने सिग्नेचर कीजिए और उसका फोटो खींच लीजिए। उसका साइज यहाँ पर ये बताया है कितने बाय कितने का होना चाहिए। ओके, अब आपको यहाँ पर फॉर्म फिल करते समय पेमेंट भी करनी होगी। फॉर्म की जो फीस देनी होती है वो आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हो। अगर आपके पास ये नहीं है तो साइबर कैफे में जाकर भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। आपको जो भी आपका आईडी प्रूफ है एडमिट कार्ड का, वो भी लेकर जाना है एग्जामिनेशन के दौरान। ये सब चीज़ें चलो बाद में आती है। फॉर्म फिल करते समय आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं ग्रेजुएशन के, पोस्ट ग्रेजुएशन के, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको रेडी रखने हैं। सबकी फ़ोटोज़ क्लिक करके अपने पास ज़रूर रख लीजिएगा। एंड यहाँ पर ये कहा है कि एक बार अगर आप इकतीस अगस्त तक फॉर्म भर लेते हो, उसके बाद अगर आपको लगता है कि कोई गलती हो गई है, सेंटर चेंज करना है, तो यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें चेंज हो सकती हैं नौ से ग्यारह अगस्त के बीच में।
ठीक है, it can be a name change और अ रेजिडेंट चेंज एक्सेट्रा। कुछ भी चीज़ें आप अपना नाम, कई बार नाम की स्पेलिंग गलत हो जाती है या कोई भी चीज़ें गलत हो जाती है तो आप उन सब चीज़ों को एडिट भी कर सकते हो। लेकिन मेरा यही सजेशन है कि एडिटिंग के चक्कर में ना पड़िएगा, जितना ध्यान से हो सके फॉर्म को अपने फिल कीजिए। जो डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं, अपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, प्लस टू, ये सब डॉक्यूमेंट्स अपने सामने रखिएगा। जब भी फॉर्म फिल करने जाओगे अपना आधार नंबर अपने सामने रखिएगा। फॉर्म फिल करते समय ये सारी चीज़ें आपसे मांगी जाती हैं। अपना फोटो, सिग्नेचर सब आपको रेडी रखना है। ओके, सो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें थी जो आपको पता होनी चाहिए। इसके साथ ही पेपर टू प्रिपरेशन पर भी ध्यान दीजिएगा। सो पेपर टू में भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। बहुत बच्चे ये बोलते हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन का ही सब्जेक्ट है, लेकिन आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के लेवल और नेट सेट एग्जामिनेशन के लेवल में बहुत डिफरेंस होता है। सो उसी लेवल के अकॉर्डिंग ये स्टडी मटेरियल लाया गया है जिसमें आपको full syllabus, notes and MCQs मिलेंगे। एग्जाम के साथ ही आपको इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी मदद करता है। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, अपना पेपर टू का सब्जेक्ट देखिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कांटेक्ट करके ज्वाइन कीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, बारह सौ अस्सी रुपये। Okay, so thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.